Hello everyone, welcome to ENGINEER'S EDUCATION POINT. In this video we are going to learn about transistor crystal oscillator. हम लोग ट्रांजिस्टर क्रिस्टल ऑसिलेटर के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए ट्रांजिस्टर क्रिस्टल ऑसिलेटर जो है ये कॉलपिट्स ऑसिलेटर की तरह ही है, बस कॉलपिट्स ऑसिलेटर जो आप पढ़े हैं उसमें मॉडिफाई किया जाता है। हम लोग देखेंगे क्या मॉडिफिकेशन किया जाता है। Figure one shows the transistor crystal oscillator. ये ट्रांजिस्टर क्रिस्टल ऑसिलेटर को फिगर वन शो कर रहा है। Note that it is Colpitts oscillator modified to act as a crystal oscillator. ये जो है कॉलपिट्स ऑसिलेटर में मॉडिफाई करके क्रिस्टल ऑसिलेटर को बनाया जाता है। क्या मॉडिफिकेशन किया गया है अब देखिए सर्किट डायग्राम को। तो सर्किट डायग्राम में देखिए यहाँ पे टैंक सर्किट अगर आप कॉलपिट्स ऑसिलेटर का देखेंगे तो यहाँ सी वन है, सी टू है और यहाँ पे जो है एल होता है, यहाँ पे इंडक्टर होता है, यहाँ पे क्रिस्टल का यूज किया गया है। बस यही मॉडिफाई किया गया है, बाकी सब जो है कॉलपिट्स ऑसिलेटर की तरह ही है। यहाँ पे सी वन सी टू होता ही है, यहाँ पे इंडक्टर एल होता है, जहाँ पे इंडक्टर के जगह पे क्रिस्टल का यूज किया गया है। देखिए वही चीज़ बोल रहा है, the only change in the addition of the crystal in the feedback network, the crystal will act as a parallel tune circuit. Inductor के जगह पे क्या किया गया, क्रिस्टल का यूज किया गया, और ये जो क्रिस्टल यूज किया गया है वो पैरेलल ट्यून सर्किट की तरह एक्ट करता है। दिस, ये जो है पैरेलल ट्यून सर्किट की तरह एक्ट करता है। In this circuit instead of resonance caused by L and C one plus C two, जैसे कि कॉलपिट्स ऑसिलेटर में क्या होता है, रिजोनेंस प्रोड्यूस होता है इंडक्टर और C one plus C two के द्वारा। यहाँ पे जो है ट्रांजिस्टर क्रिस्टल ऑसिलेटर में we have the parallel resonance of the crystal, और क्रिस्टल के द्वारा जो है पैरेलल रिजोनेंस प्रोड्यूस किया जाता है। At parallel resonance the impedance of the crystal is maximum. Parallel resonance पे क्या होता है, क्रिस्टल का जो इंपिडेंस होता है वो मैक्सिमम होता है। This means that there is a maximum voltage drop across C one, और इसका मतलब ये हो गया जो मैक्सिमम इंपिडेंस प्रोड्यूस करेगा, जिससे क्या होगा, मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप जो है सी वन के अक्रॉस हो, सी वन के अक्रॉस होगा, मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप सी वन के अक्रॉस होगा। This in turn will allow the maximum energy transfer through the feedback network F P, और इससे क्या होगा, मैक्सिमम एनर्जी जो है ट्रांसफर होगा फीडबैक नेटवर्क के थ्रू। एफ बी जो है फीडबैक नेटवर्क, इससे क्या होगा, मैक्सिमम एनर्जी जो है ट्रांसफर होगा, मैक्सिमम एनर्जी ट्रांसफर होगा।
Note that feedback is positive. Feedback क्या है? पॉजिटिव फीडबैक अप्लाई किया जाता है। A phase shift of 180 degree is produced by the transistor. Transistor के द्वारा जो है 180 डिग्री का फेज शिफ्ट प्रोड्यूस किया जाता है। A further phase shift of 180 degree is, एक सौ अस्सी degree is produced by the capacitor voltage divider. और कैपेसिटर जो यूज किया गया है सी वन सी टू, उसके द्वारा भी 180 डिग्री का फेज शिफ्ट प्रोड्यूस किया जाता है। This oscillator will oscillate only at F P. ये ऑसिलेटर जो है केवल जो है एफ पी पे प्रोड्यूस करता है। We have an extremely stable oscillator. देखिए क्रिस्टल ऑसिलेटर का इसीलिए यूज किया जाता है, इसमें जो है ये स्टेबल होता है। सब ऑसिलेटर में सबसे ज़्यादा जो स्टेबिलिटी होता है वो क्रिस्टल ऑसिलेटर का होता है, इसीलिए हम लोग इसका सबसे ज़्यादा यूज करते हैं। इसमें स्टेबिलिटी जो है, स्थिरता जो है सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट है एडवांटेज ऑफ क्रिस्टल ऑसिलेटर। तो देखिए क्या एडवांटेज है, they have a higher order of frequency stability. First जो एडवांटेज लिखा है, इसमें जो होता है हायर ऑर्डर का बहुत अच्छा स्टेबिलिटी जो है क्रिस्टल ऑसिलेटर का सबसे अच्छा होता है। The quality factor Q of the crystal is very high. Quality factor जो होता है क्रिस्टल का वो बहुत ही ज़्यादा होता है। The Q factor of the crystal may be as high as, uh, ten thousand, ten thousand compare to about एक सौ of L C tank circuit. L C tank circuit में एक सौ होता है। अ, क्यू फैक्टर क्यू कितना होता है? एक सौ होता है एल सी टैंक सर्किट में। वही क्रिस्टल ऑसिलेटर में जो है दस हज़ार होता है, दस हज़ार होता है। तो इसका स्टेबिलिटी जो है सबसे अच्छा होता है। डिसएडवांटेज क्या हो जाएगा? They are fragile and consequently can only be use, consequently can only be use in low power circuit. देखिए, अ, ट्र-, ट्रांजिस्टर क्रिस्टल ऑसिलेटर जो होता है वो कमज़ोर होता है, फ्रेगाइल कमज़ोर होता है, और इसका जो है लो पावर सर्किट में ही यूज किया जाता है, हाई पावर सर्किट में यूज नहीं किया जाता है। The frequency of oscillation can not be change appreciably, और फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन जो है इसको बहुत ज़्यादा आप चेंज नहीं कर सकते हैं। तो ये दो क्या हो गया, अ, क्रिस्टल ऑसिलेटर का डिसएडवांटेज हो गया। एडवांटेज क्या हो गया, फ्रीक्वेंसी स्टेबिलिटी जो है सबसे अच्छा क्रिस्टल ऑसिलेटर का होता है। तो इस वीडियो में हम लोग ट्रांजिस्टर क्रिस्टल ऑसिलेटर को देखे। Thank you for watching this video, thank you so much.